Hello everyone, आज हम लोग सीखेंगे shear force और bending moment diagram को ड्रॉ करना एक overhanging beam के केस में, जिसमें क्या लगा हो, एक UDL का लोडिंग लगा हो और हमें अगर shear force और bending moment diagram बनाना हो तो हम लोग कैसे बनाएंगे, हम लोग वही इस वीडियो में सीखेंगे। तो इसके पहले हमने Reaction Force कैसे निकालना है overhanging beam में, हमने वो पढ़ा चुका है। अगर आपको वो देखना है तो हमने आपको i button में दे दिया है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो सबसे पहला काम क्या है shear force diagram बनाने के लिए, हमारे पास Reaction forces होना ज़रूरी है। Reaction force at B and reaction force at C, जो कि कितना है W L W by two whole under bracket L plus two A, ये भी सेम होगा, ठीक है। हम लोग का Reaction Force एट बी पे इतना और सी पे इतना लगेगा। तो उसको shear force diagram बनाने के लिए सारे के सारे पॉइंट्स पे हम लोगों को फोर्सेस होना पता होना ज़रूरी है, है कि नहीं। जैसे पॉइंट सी सपोर्ट पे हम लोगों को कितना Reaction Force आ रहा है वो ज़रूरी है, ऊपर से कितना फोर्स आ रहे हैं, जो, जो क्रॉस सेक्शन के पैरेलल जो फोर्सेस आ रहे हैं वो हम लोगों को पता होना ज़रूरी है, ठीक है। तो shear force एट ए और shear force एट बी जो है हम लोगों का यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा, है कि नहीं। Shear force एट ए और shear force at D zero, इसलिए उस पॉइंट पे कोई फोर्सेस नहीं है, एकदम फार एंड की बात कर रहे हैं तो एंड पे कोई फोर्सेस नहीं आ रहे हैं, इसीलिए वहां पे shear force ज़ीरो हो जाएगा और shear force बी पे भी जो है हम लोगों का ज़ीरो हो जाएगा। जैसे ही shear force एट बी की बात करते हैं, पॉइंट बी की, तो उसमें दो वैल्यू आएंगे, जस्ट लेफ्ट और जस्ट राइट, है कि नहीं। जस्ट लेफ्ट और जस्ट राइट इसीलिए आएंगे क्योंकि उस पॉइंट पे सडनली दो लोडिंग जो है हम लोग चेंज होंगे। एक load इधर से उसको बेंड करने की कोशिश करेगा, ये जो फोर्स है इस डायरेक्शन से आ रहे हैं, और एक जो फोर्स है यहाँ पे भी तो लग रहा है ना, वो इस डायरेक्शन से लग रहा है, तो कैसे वहां पे बिहेव होगा। तो shear force हम लोग का क्या होगा, जस्ट राइट और जस्ट लेफ्ट, है कि नहीं। ये पिन जॉइंटेड नहीं होता है, इसीलिए जो है हम लोग वहां पे मोमेंट को भी जीरो नहीं लेते हैं। तो देखते हैं आगे, तो shear force at B just left क्या होगा, जस्ट लेफ्ट, जस्ट लेफ्ट की बात करें तो इससे जस्ट लेफ्ट ये, तो ये क्या कहता है, इसके बी पॉइंट के थोड़ा सा इधर, मतलब ये जो लोडिंग है from A to B, A to B है कि नहीं, क्या हो जाएगा W into A, W into A, ठीक है, टोटल load. लेकिन वो इस डायरेक्शन में आएगा और इस तरह किस तरह से रोटेट करेगा, है कि नहीं, किस तरह से रोटेट करेगा ये, इस तरह, इस डायरेक्शन में अगर ऐसे आएगा, मतलब वो क्या है, एंटी क्लॉकवाइज। और एंटी क्लॉकवाइज हमने पढ़ रखा है कि एंटी क्लॉकवाइज Sign convention क्या कहता है, नेगेटिव, है कि नहीं। क्या फोर्स एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव इस डायरेक्शन से आ रहे हैं। अगर हम लोग इस पॉइंट से कंसिडर करें तो फोर्सेस कैसे लग रहे हैं इस डायरेक्शन से, तो क्या होगा, नेगेटिव, क्योंकि वो एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा, ठीक है। Shear force at B just right की अगर हम बात करें जस्ट राइट में मतलब उसके थोड़ा सा बाद तो जस्ट राइट क्या हो जाएगा, W इंटू ए तो आएगा ही, है कि नहीं, लेकिन ये जो Reaction Force जो अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहे हैं वो भी फोर्सेस क्या होंगे, ऐड हो जाएंगे। तो माइनस क्यों, क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज और ये अपवर्ड फोर्स किस तरह का रोटेशन क्रिएट करेगा, ये क्लॉकवाइज, इसलिए पॉजिटिव डब्ल्यू बाई टू और होल ब्रैकेट एल प्लस टू है, ठीक है, Reaction Force तो कितना हो जाएगा ये plus W L by two. Similarly shear force at C भी हम लोग का क्या हो जाएगा, जस्ट लेफ्ट, इसके थोड़ा सा पॉइंट किधर क्या हो जाएगा, W इंटू ए क्या है, जस्ट लेफ्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है, plus W A, plus W A क्यों, प्लस डब्ल्यू ए क्यों, हम लोग का जो फोर्स है इस डायरेक्शन से देखिए, अगर फोर्स इस तरह देखिए कैसे रोटेशन कैसे हो रहा है, है कि नहीं, ऊपर से फोर्स आ रहा है, कैसे रोटेट कर रहा है ये क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज क्या होगा पॉजिटिव, इसीलिए प्लस, और माइनस डब्ल्यू बाई टू क्या हो जाएगा यहाँ पे, इस डायरेक्शन से लग रहा हो, जस्ट लेफ्ट की बात कर रहे हैं ना, तो ये अपवर्ड डायरेक्शन किस तरह से रोटेशन क्रिएट करेगा, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये minus W by two whole bracket L plus two है, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा minus W L by two. इसके बाद shear force at C just right, just right मतलब इसका थोड़ा सा बाद क्या हो जाएगा, बस ये सी टू डी जो फोर्स लग रहे हैं वो यही आएंगे, बस डब्ल्यू इंटू ए है कि नहीं, इसका टोटल load तो क्या होगा प्लस डब्ल्यू इंटू ए। अब हम लोग बनाते हैं क्या, Shear Force और Bending Moment Diagram. तो पहले ही तो हम Shear Force का कैलकुलेट किए ना, तो Shear Force बनाते हैं। तो Shear Force एट ए क्या है, shear force at A zero and D zero, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे भी zero, at A and at D zero है। पॉइंट बी की बात करें तो बी पे क्या है, जस्ट लेफ्ट क्या है, माइनस डब्ल्यू है कि नहीं, जस्ट लेफ्ट की बात करें थोड़ा सा इधर क्या हो जाएगा ये माइनस डब्ल्यू, ठीक है, माइनस डब्ल्यू इंटू ए, ठीक है। उसके बाद बी पॉइंट पे जस्ट राइट की बात करें तो क्या होगा, प्लस डब्ल्यू, ठीक है, यहां से जीरो, जीरो से कितना जा रहा है, माइनस डब्ल्यू इंटू ए, ठीक है। फिर जस्ट राइट की बात करें तो क्या हो जाएगा, डब्ल्यू एल बाई टू, ठीक है। उसके बाद B to C, B to C क्या होगा वो हम लोग देखते हैं। अब इस साइड से हम लोग सॉल्व करते हुए आते हैं, फ्रॉम डी टू सी क्या होगा। अच्छा, Shear Force एट डी तो जीरो है, यहाँ पे जीरो है, और shear force at C just right का क्या वैल्यू है, जस्ट राइट का क्या वैल्यू है, प्लस डब्ल्यू इंटू ए, क्या है ये प्लस है कि नहीं, प्लस डब्ल्यू इंटू ए हो गया, प्लस डब्ल्यू इंटू ए। इसके बाद जैसे ही जस्ट लेफ्ट की बात करते हैं, इसके जस्ट थोड़ा सा इधर यहाँ पे है ना, थोड़ा सा इधर ये Reaction Force आएगा तो कितना हो जाएगा, minus W, from plus W A to minus W L by two, ठीक है। इसके बाद क्या हो जाएगा, हम लोग इसको सीधा सीधा लीनियरली जोड़ देंगे, है कि नहीं। तो यहाँ पे का वैल्यू कितना है, ये तो जीरो है, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, और ये जो पॉजिटिव वैल्यू है shear force at C just right का क्या वैल्यू है, W इंटू ए, यहाँ पे जस्ट लेफ्ट का वैल्यू क्या है, minus W L by two है कि नहीं। और ये जो है वैल्यू है यहाँ पे कितना है, shear force एट बी, जो पॉजिटिव वाला वैल्यू वो क्या है, डब्ल्यू एल बाई टू, यहाँ पे जो वैल्यू है वो क्या है, डब्ल्यू इंटू ए। तो ये रहा हम लोगों का shear force diagram, है कि नहीं। अब हम लोग बनाएंगे bending moment diagram. तो हम लोग अब क्या निकालेंगे यहाँ पे, मोमेंट। तो मोमेंट निकालने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है कि सारे के सारे पॉइंट्स पे हम लोग को मोमेंट पता होना चाहिए। Moment at A, moment at B, moment at C and moment at D. तो मोमेंट एट ए और मोमेंट एट डी जीरो होंगे। क्यों जीरो होंगे? ए और डी में इसलिए जीरो होंगे, इस पॉइंट पे बात कर रहे हैं, इस पॉइंट पे, वहां पे तो कोई मोमेंट नहीं आ रहा ना, फार एंड पे ए और डी पे तो कोई मोमेंट नहीं आएंगे। मोमेंट के लिए क्या चाहिए, ऊपर से फोर्सेस चाहिए और एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस होना चाहिए। तो इस एंड पे तो कोई फोर्स आ नहीं रहे हैं तो उसको डिस्टेंस भी तो मिलेंगे ही नहीं, जब फोर्स ही नहीं है तो इस एंड पे तो क्या हो जाएगा वहाँ पे मोमेंट जीरो। जैसे ही मोमेंट बी की बात करते हैं तो मोमेंट एट बी ये क्या है, पिन जॉइंटेड नहीं है, पिन जॉइंटेड नहीं है। तो पिन जॉइंटेड नहीं है तो क्या आएंगे वहाँ पे, मोमेंट आएंगे। तो इसको देखते हैं कैसे हो रहा है ये। अगर ए बी की बात करें तो ये देखिए इस डायरेक्शन में ऊपर से फोर्स आ रहे हैं, ऐसे कैसे बेंड कर रही, अप ऊपर से फोर्स आ रहा है कि नहीं, ऊपर से फोर्स आ रहा है, तो क्या होगा W इंटू ए है कि नहीं। इसका total load W into A, force, force into perpendicular distance से क्या होगा, A by two, A by two से क्या होगा, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो मोमेंट एट बी माइनस क्यों है, माइनस इसीलिए है कि हमने पहले ही पढ़ रखा है, अगर सैगिंग होगा तो पॉजिटिव होगा, हॉगिंग होगा तो नेगेटिव होगा। तो सैगिंग कब होगा, जब फोर्सेस अपवर्ड होंगे तब तो सैगिंग होंगे ना, और तभी पॉजिटिव होंगे। लेकिन इन दिस केस ऊपर से फोर्स आ रहे हैं, ऊपर से जब फोर्स आ रहे हैं, ऊपर से जब नीचे फोर्स आ रहे हैं तो वो क्या है, एक डाउनवर्ड फोर्स है। तो डाउनवर्ड फोर्स क्या क्रिएट करता है, हॉगिंग। तो हॉगिंग क्या होता है, नेगेटिव, ठीक है। उस सिमिलरली मोमेंट एट सी भी क्या हो जाएंगे, minus W into A force into A by two perpendicular distance, ठीक है। अब मोमेंट एट बी और मोमेंट एट सी तो पता चल गया। अब इसके बाद क्या करना है हम लोगों को, अच्छा और एक इंपॉर्टेंट क्या होता है कि कहाँ पे हम लोगों का bending moment का वैल्यू मैक्सिमम आएगा, तो वहीं पे मैक्सिमम आएगा जहाँ पे shear force जीरो होगा, है कि नहीं। इस पॉइंट पे जो है हम लोगों का क्या होगा, bending moment का वैल्यू मैक्सिमम होगा। तो वहां पे मैक्सिमम होगा तो उस पॉइंट पे हम लोग क्या निकालते हैं, मोमेंट। तो मोमेंट निकालते हैं मतलब इस पॉइंट, देखिए हमने एक डायग्राम बना रखा है, इसी को जो है यहाँ पे जूम करके आपको दिखा रहे हैं। तो ऊपर से फोर्स आए और नीचे डायरेक्शन में उसको मूव करना चाहे, इट मीन्स दैट कि वो क्या क्रिएट कर रहा है, हॉगिंग। क्या क्रिएट कर रहा है, हॉगिंग। तो हॉगिंग क्रिएट होगा तो नेगेटिव होगा और सैगिंग होगा तो पॉजिटिव होगा। इन सिंपल, अगर अपवर्ड फोर्स है तो positive in case of bending moment diagram. अगर अपवर्ड से फोर्स नीचे आ रहे हैं, नीचे से फोर्स अगर ऊपर जा रहे हैं तो क्या है वो पॉजिटिव, ऊपर से फोर्सेस नीचे आ रहे हैं तो क्या होगा वो negative. Similarly moment at centre क्या हो जाएंगे, प्लस, क्यों, Reaction Force की बात कर रहे हैं, reaction force at C, reaction force at C कितना है, W by two under bracket L plus two A, force into perpendicular distance, force R C into L by two, ठीक है। अब माइनस ऊपर से वो जो फोर्स आ रहा है क्या हो जाएंगे, W into bracket L by two plus A, है कि नहीं, W into L by two plus A, total load into perpendicular distance. तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या हो जाएंगे इसका हाफ, तो L by two, L by two plus A का हाफ बाई टू। तो अगर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगा, ये जो वैल्यू है मोमेंट का वैल्यू मैक्सिमम इतना वैल्यू आ जाएगा। इक्वेशन को आप सॉल्व कीजिए, आपका जो वैल्यू है वो इतना आ जाएगा, ठीक है। इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद पॉसिबिलिटी क्या क्या बनता है, अगर L को यहाँ पे टू ए रख दें, ठीक है, तो मोमेंट एट सेंटर जीरो हो जाएगा। सिमिलरली L अगर टू ए से छोटा है तो वो नेगेटिव हो जाएगा, अगर L टू ए से बड़ा है मतलब M एट सेंटर पॉजिटिव हो जाएगा, है कि नहीं। तो अब हम लोग क्या बनाते हैं इसका bending moment diagram. तो क्या होगा, ये एक बेसलाइन, अब moment at A zero, moment at D zero, ये तो हमें पता ही था। अब इसके बाद जैसे ही मोमेंट एट बी की बात करते हैं ना, तो क्या हो जाएगा, minus W A square by two, क्या होगा वो पैराबोलिक, क्या है ये UDL, UDL में क्या होगा bending moment diagram, पैराबोलिक, ठीक है, पैराबोलिक। थोड़ा और अच्छे से बना देते हैं इसको, ठीक है, पैराबोलिक। अब जैसे ही इसके बाद मोमेंट एट सी भी तो सेम है ना, यहाँ पे क्या हो जाएंगे minus W A square by two, ठीक है। जैसे ही इस पॉइंट पे आते हैं तो हमें क्या पता चलता है कि तीन तीन पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगर एल टू ए हो, अगर एल टू ए से छोटा हो, अगर एल टू ए से बड़ा हो जाए तो हम लोगों का कैसा कैसा bending moment diagram ड्रॉ होगा। For L equal to two A, ठीक है, ये क्या है, for L equal to two A moment at centre zero, वो कुछ इस तरह से होके जाएगा, है कि नहीं, इस तरह से होके जाएगा। उसी तरह अगर हम लोग मोमेंट, अगर L जो है टू ए से अगर कम है तो नेगेटिव होगा, मतलब उससे छोटा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद उसके बाद क्या हो जाएगा, अगर L टू ए से बड़ा है, L अगर टू ए से बड़ा है तो मतलब वो क्या हो जाएगा, एक पॉजिटिव, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, तीन तीन पॉसिबिलिटी। तो हम लोग को चेक करने के बाद उसको क्या बनाना है, bending moment diagram. तो जैसा कि आप देखिए हम लोग क्या बना चुके हैं यहाँ पे, bending moment diagram. ये जो जीरो है ये किसको शो करता है, L equal to two A, और जो पॉजिटिव है वो L greater than two A को शो करता है, है कि नहीं। उसके बाद at L less than two A क्या होगा, तो नेगेटिव, नेगेटिव जो है हमने ब्लैक कलर से बनाया है, आप इसको देखिए, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गया हो तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.